नमस्कार दोस्तों, let's crack Rajasthan exams on Unacademy online platform पर आपका स्वागत है। Crack RPSC with India's largest learning platform. दोस्तों, अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर यहाँ से आप अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं, वो भी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से। तो जो भी दोस्त लाइव हैं फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दें। One Word की क्लास है दोस्तों, मैं जनरल english कोर्स में, और मैं Mahesh Kumar Kajla B M tech and मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस आठ साल का है ऑनलाइन एंड ऑफलाइन का। यहाँ पर प्रैक्टिकल और ट्रिकी english के बारे में बात करेंगे। पहला क्वेश्चन है, concluding part of a literary work, epilogue, bibliography, soliloquy और एपिसोड। तो इसके अंदर आंसर क्या आएगा, आंसर दें आप। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर करें और लगातार बने रहें। हाँ, तो इसमें आंसर क्या जाएगा, concluding part of a literary work को क्या बोलते हैं, एपीलॉग बोलते हैं। एपीलॉग बोल दें, कंक्लूडिंग पार्ट बोल दें, समरी बोल दें, सारांश बोल दें, या हिंदी में अगर आप करें तो इसका मीनिंग क्या कर सकते हैं, उपसार कर सकते हैं। देखो ईपी रूट का मतलब तो क्या होता है, ऑन या अपॉन होता है, ठीक है ना। और यहाँ पर लॉग आ गया, लॉग का मतलब क्या होगा, टू स्पीक या टू, या तो टू स्पीक कर दें या इसका मीनिंग कर सकते हैं स्पीच, ठीक है। तो इसलिए आंसर ये आ जाएगा। बायोग्राफी, बिब्लियोग्राफी का मतलब आप हिंदी में करें तो इसका कर सकते हैं ग्रंथ सूची। बिब्लियो मतलब बुक हो जाएगा और बिब्लियो करें, और ग्राफी मतलब टू राइट या राइटिंग हो जाएगा। सोलिलोग का मतलब एकालाप हो जाएगा। एपिसोड आप जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जो भी दोस्त लाइव हैं दोस्तों फटाफट एक बार लाइक और शेयर कर दें। One who is beyond reform, optimistic, incorrigible, indefatigable और नोटोरियस। तो इसमें आंसर क्या आएगा? जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें आप, और आंसर भी दें लगातार।
One who is beyond reform, जिसके अंदर कुछ चेंज नहीं किया जा सकता है, जिसको सुधारा नहीं जा सकता है, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? इनकोरिजिबल बोलते हैं, ठीक है ना। इनका मतलब नोट हो जाएगा, कोरिज रूट है इसके अंदर, कोरिज का मतलब होता है टू करेक्ट, जिसको सुधारा नहीं जा सके तो नोट पहले लग गया, टू करेक्ट हो गया तो नोट करेक्ट जिसको किया जा सके। ऑप्टिमिस्टिक का मतलब होता है आशावादी, और इनडिफेटेगेबल का मतलब जो न थकने वाला, या आप अथक कर सकते हैं एक वर्ड में। नोटोरियस का मतलब आप कर सकते हैं कुख्यात। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, science of disease, philology, pathology, psychology और वायरोलॉजी। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर भी करें आप, और आंसर भी दें। आंसर कैसे नहीं दे रहे हैं आज आप? अमित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। अमित जी एक बार लाइक और शेयर भी कर दें, बिल्कुल सही है आपका आंसर। रामदयाल जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, बिल्कुल सही है आंसर अमित जी और रामदयाल जी का। साइंस ऑफ डिजीज, देखो दोस्तों लॉजी लॉजी आया है जहां पर, तो लॉजी का एक जगह आप मीनिंग कर सकते हैं टू स्टडी, या फिर आप साइंस कर सकते हैं, ठीक है। फिलो का मतलब क्या होता है दोस्तों? लव होता है, तो जो पढ़ाई से प्रेम करता है उसको बोलते हैं भाषा विज्ञान, ठीक है ना। पैथोलॉजी, पैथो का मतलब किससे बना है? ये पैथोज रूट से बना है, और पैथोज रूट का मतलब या तो होगा डिजीज या होगा फीलिंग, या तो क्या कर दें डिजीज या कर दें फीलिंग। तो यहाँ डिजीज की स्टडी की जा रही है तो पैथोलॉजी में होगी। साइकोलॉजी, साइक का मतलब माइंड होता है, लॉजी मतलब स्टडी, तो इसको क्या बोलते हैं? मनोविज्ञान बोल देते हैं। और वायरोलॉजी का मतलब वायरस की स्टडी, जिसके अंदर वायरस की स्टडी की जाती है तो वायरस विज्ञान कर सकते हैं आप। क्लियर है? टीचर साला जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। टोटल गेमिंग किलर जी बहुत बहुत स्वागत है। क्लियर नहीं दिख रहा, क्लियर नहीं दिख रहा है तो देखो यहाँ कोने के अंदर अनअकैडमी का सिंबल दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको या तो सेटिंग का साइन दिखेगा या तीन डॉट दिखेंगे। उस पर क्लिक करते ही आपको video quality advance video quality में जाके आप जो पिक्सल साइज 144 दिख रही है उसको बढ़ा के 360 कर लें या 240 कर लें, फिर क्लियर दिखेगा आपको।
हाँ 360 या 240 कर लें, फिर क्लियर दिख जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, one who secretly listens to the talk of others, spy, detective, emissary और इवेसड्रॉपर। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? हाँ, पिक्सल साइज आप बढ़ा लें, 240 कर लें, फिर दिखने लग जाएगा आपको सही। बाय डिफॉल्ट मोबाइल में 144 सेट रहती है, इसलिए आपको दिक्कत आ रही है देखने में। हाँ, जिस क्लिक करते ही क्वालिटी का ऑप्शन आएगा, क्वालिटी ऑटो में एडवांस करते ही एडवांस में ऑप्शन दिखा देगा आपको। बिल्कुल टीचर साला जी सही है आपका आंसर। हाँ हो गया, अच्छी बात है। One who secretly listen to the talk of others, एक ऐसा बंदा जो चुपचाप किसी की बात सुनता रहता है उसको इवेस ड्रॉपर बोलते हैं। इव्स का मतलब क्या होता है दोस्तों? छज्जा होता है। और ड्रॉप का मतलब क्या होता है? ऊपर से गिरना, ई आर मतलब डूअर। तो इवेस ड्रॉपर यानी किसी खिड़की या दरवाजे के गेट के कान लगाकर सुनने वाला। इमिसरी का मतलब क्या होता है? इमिसरी होता है जासूस, जासूसी करना, डिटेक्टिव, डिटेक्ट करना किसी को, एक तरह से अपराधियों की खोज करने वाला व्यक्ति या गुप्तचर भी आप इसको कर सकते हैं। और स्पाई का मतलब भी क्या होता है? जासूस होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। One who believes in no government and therefore incite disorder in a state, monarchist, anarchist, autocrat और नक्सलाइट। जो भी दोस्त लाइव हैं दोस्तों एक बार आप लाइक और शेयर भी कर दें। कविता जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। हाँ, आंसर क्या होगा? जिन्होंने आंसर बी दिया है उनका बिल्कुल सही है। हाँ, one who believes in no government, यानी एक ऐसा बंदा जो इस चीज़ में विश्वास करता है कि जहाँ पर कोई गवर्नमेंट और कोई शासन व्यवस्था नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, अव्यवस्था को ही उत्तेजित करते हैं, तो अनार्चिस्ट होता है। एन का मतलब विदाउट, आर का मतलब चीफ, I S T का मतलब डूअर। एक ऐसा बंदा जहाँ पर यानी कोई राजव्यवस्था नहीं रहने देता। मोनार्चिस्ट का मोनो का मतलब सिंगल या वन होता है, आर का मतलब चीफ, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, तानाशाह कर सकते हैं। और ऑटोक्रेट का मतलब भी जहाँ पर स्वयंशासी सरकार का सदस्य हो, ये भी तानाशाह हो जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड आप जानते हैं।
टीचर साला जी बिल्कुल सही है, आपका आंसर बी है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a mild of indirect expression substituted for an offensive और हार्श वन, इफ्यूमिज्म, ट्रूइज्म, फेवरेटिज्म और अल्ट्रिज्म। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? बिल्कुल सही है, सबका सही है। हाँ, जो भी दोस्त लाइव जुड़े हैं वो एक बार लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों। A mild of indirect expression substituted for an offensive और हार्श वन, तो इसका आंसर क्या होगा? यानी कोई भी बात अगर होती है उसको एक आप भद्दे तरीके से बोलते हैं तब तो डिस्फ्यूजम, डिस्फ्यूमिज्म, और अगर उसी बात को आप शब्दों के अंदर बहुत ही प्रेम से बोलते हैं, चाहे बात गलत है लेकिन आपकी वर्डिंग अच्छी है उस बात को बोलने के लिए, तो उसको यूफेमिज्म बोलते हैं। ईयू जहां रूट आता है इसका मतलब होता है गुड, और फेम का मतलब होता है टू स्पीक, यानी गलत बात को भी आप इनडायरेक्ट वे में अच्छी तरह से बोलते हैं। ट्रूइज्म सत्यता और फेवरेटिज्म पक्षपात, अल्ट्रुइज्म का मतलब आप दूसरों की भलाई का काम, दयालुता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, द मर्डर ऑफ पेरेंट और a near relative, parricide, patricide, matricide और होमिसाइड, तो इसमें आंसर क्या आएगा? जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें आप। The murder of a parent और नियर रिलेटिव, यानी अपने यानी माता पिता या जो भी सगे संबंधी नज़दीकी रिश्तेदार की हत्या के लिए वर्ड यूज करते हैं आप पेरिसाइड, क्लोज रिलेटिव के लिए। पेट्रीसाइड अकेला पेरेंट्स की हत्या के लिए होगा, और मेट्रीसाइड माता की हत्या, होमिसाइड जनसंहार या नरसंहार करेंगे। नमस्ते सुनीता जी, बहुत बहुत स्वागत है। हाँ बिल्कुल सुनीता जी, ऐसे आप वोकेब की क्लास, One Word की क्लास के लिए बोल रहे थे इसलिए ले ली क्लास। वो क्लास तो है ही आपकी, वो चार बजे वाली क्लास तो फिक्स है।
दीपक सैनी है क्या आपका नाम? अच्छा दीपक जी, ऐसा नाम कैसे निकाल लिया आपने? Animals who live in herds, sociable, gregarious, carnivorous, social. तो इसका आंसर क्या होगा? यानी जो एनिमल ग्रुप के अंदर या झुंड के अंदर रहते हैं उनको क्या बोलते हैं? अच्छा अक्षय सर जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। Animal who live in herds, अब तो ठीक हो आप हैं? हाँ तो ग्रेगरियस बोलते हैं दोस्तों। देखो ग्रेगरियस और सोशिएबल आपस में सिनोनिम्स होते हैं। सोशिएबल का मतलब भी जो समाज में रहने वाला है, और ग्रेगरियस में यहाँ रूट है greg, G R E G. Greg का मतलब या तो आप कर दें फ्लॉक या कर दें आप ग्रुप, ठीक है ना। तो इसलिए ये मिलनसार भी आप कर सकते हैं इसका मीनिंग, या ग्रुप में रहना, झुंड में रहना। कार्निवोरस में कार्न और वोर रूट है। कारण का मतलब क्या होता है दोस्तों? कार्नल से बनता है, या इसका मीनिंग बॉडी होता है, बॉडी के अंदर फ्लेश होता है, ठीक है ना। और वोर का मतलब आप रूट में करते हैं टू ईट, तो ये क्या खाने वाला होता है? फ्लेश खाने वाला, इसलिए इसको आप मांसाहारी बोलते हैं, ठीक है ना। सोशल का मतलब समाज आप जानते ही हैं। हाँ बिल्कुल हो गया, आप वाला नहीं हुआ क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a broad road bordered with trees, boudoir, boulevard, avenue और फसाड। तो इसमें आंसर क्या होगा? नीलम जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी भी सुतार जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर भी कर दें आप। हाँ इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों? दीपक जी सही है आपका आंसर। मीनिंग लिखा देना, मीनिंग कौन से लिखनी है आपको बता दो। अभी जो आपको दिक्कत है वो चीज पूछो ना आप, इसी टाइम पर पूछो। हाँ, a broad road bordered with trees, यानी बड़ी रोड होती है उसके दोनों साइड में ऐसे पेड़ लगे रहते हैं, तो उसको बोल्ड बोलवार्ड बोलते हैं, ठीक है ना। और बोडोयर इसका मतलब होता है स्त्री शयन कक्ष कर दें आप, ठीक है, अगर ऐसे रास्ते के दोनों साइड में फ्लैग लगे रहते हैं तो ग्रुप ऑफ फ्लैग्स को आप बोलेंगे बंटिंग, ये भी ध्यान रखें आप। ठीक है, और ये आपस में दोनों पेड़ लगा दिए रे, पेड़ आपस में ऐसे मिल जाते हैं तो उसको बोलते हैं पार्क एवेन्यू। और एवेन्यू का मतलब पासेज या गली या गलियारा कर सकते हैं। पसाड का मतलब फ्रंट पार्ट ऑफ समथिंग आप कर सकते हैं, घर का फ्रंट पार्ट कर सकते हैं पसाड। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। वॉयलेशन ऑफ समथिंग होली और सेक्रेड, प्रोफेनिटी, सेडिशन, सैक्रिलेज और स्लेंडर। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? कैसे आती है मैं तो पता नहीं, आप अपने हिसाब से लिखा दो। नहीं, आपको जो वर्ड समझ में नहीं आए, जिसका मीनिंग समझ में नहीं आए, उसी टाइम पर आप पूछो ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। हाँ, वॉयलेशन ऑफ समथिंग होली और सेक्रेड, वॉयलेशन का मतलब उल्लंघन करना होता है कि जो चीज क्या है पवित्र है उसका, तो पवित्र चीज का उल्लंघन करने को बोलते हैं अपवित्र करना, तो सेक्रिलेज कर दें आप। स्लेंडर का मतलब होता है बुराई करना या आप निंदा करना, बुराई करना या निंदा करना कर सकते हैं। सेडिशन का मतलब देशद्रोह होता है, ट्रेटर कर सकते हैं। प्रोफिनिटी का मतलब भी क्या होता है, खराब करना या किसी चीज की शुद्धता खराब करना। प्रोफिनिटी का मतलब भी प्रोफेन को भी यही बोलते हैं, सिनोनिम है आपस में सेक्रिलेज और profane. Simple fast spreading plant without flowers और leaves which can often cause disease, bacteria, amoeba, virus और फंगस। तो इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल सही है आपका। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें आप। हाँ, simple fast spreading plant without flowers और leaves which can often cause disease, यानी एक ऐसा सिंपल जल्दी फैलने वाला प्लांट होता है बिना फूल पत्तियों के, जो कि बीमारी फैलाता है, उसको फंगस बोलते हैं। वायरस, अमीबा, बैक्टीरिया आप जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, One who is greedy, voracious, avaricious, carnivorous, omnivorous. One who is greedy, greedy का मतलब लालची, एक ऐसा बंदा जो लालची है, तो इचिंग पाम कर सकते हैं, अवारिसियस कर सकते हैं, ग्रीडी कर सकते हैं, कुपिड कर सकते हैं, एविड कर सकते हैं, कोवेट कर सकते हैं। यस, या तो सारे मीनिंग आप लिख सकते हैं। ग्रीडी तो यहाँ दे रखा है, ये भी इसका सिनोनिम होगा, और रपासियस भी इसका सिनोनिम होगा, और क्यूपिड भी इसका सिनोनिम होगा, एविड भी इसका सिनोनिम होगा, कोवेट भी इसका सिनोनिम होगा। सबका मतलब लालची लालची होगा। ठीक है, वोरासियस का मतलब आप कर सकते हैं पेटू या भूखड़, और कार्निवोरस का अभी आपने किया था मांसाहारी, यानी वो कारण का मतलब क्या है, फ्लेश मांस है, और वोर यहाँ पर भी टू ईट है, यहाँ पर भी टू ईट है, यहाँ पर भी टू ईट है। वोर वोर का मतलब टू ईट होगा, तो जो भूखड़ है खाने के लिए, और कार्निवोरस जो मांस खाता है, और वोर का मतलब टू ईट, ओमनी का मतलब होता है ऑल, इसको बोलते हैं सर्वाहारी, जो सब कुछ ही खाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। An area of land that is controlled by a ruler, colony, dominion, country और म्युनिसिपैलिटी, तो इसमें आंसर क्या होगा? An area of land that is controlled by a ruler, यानी एक ऐसा एरिया जो किसी एक राजा के द्वारा कंट्रोल किया जाता है तो उसको डोमिनियन बोलते हैं। कॉलोनी एक देश जो दूसरे देश पे कंट्रोल करके रखता है तो उस देश को बोलते हैं, जिस देश को कंट्रोल करके रखता है उस देश को। और कंट्री जानते हैं, म्युनिसिपैलिटी आप जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर।
A place where Jews worship according to their religion, cathedral, synagogue, chapel और डेमेगोग। तो इसमें आंसर क्या होगा? अच्छा, पहली बार ये है क्या आप? दोस्तों मेरी क्लास चार बजे रेगुलर रहती है let's crack Rajasthan exam पर, और शाम को साढ़े सात बजे अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर वोकैब की क्लास रहती है। चार बजे वाली क्लास grammar की रहती है ना। तो इसमें आंसर क्या होगा? जो भी दोस्त लाइव जुड़े हैं वो एक बार लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों, अपने दोस्तों को भी जोड़ें साथ में। A place where Jews worship according to their religion, एक ऐसी जगह जहां पर यहूदी धर्म वाले पूजा करते हैं अपने धर्म के अकॉर्डिंग, उसको साइनेगोग बोलते हैं, यहूदियों का प्रार्थना स्थल। यहूदियों का प्रार्थना स्थल कैसे बना है दोस्तों? देखो एस वाई एन दे रखा है, अगोग दे रखा है। एस वाई एन का मतलब क्या होता है? सेम, और अगोग का मतलब क्या होता है? टू लीड या लीडर। तो जहां पर सबको समान तरीके से लीड किया जाता है तो वो यहूदियों का प्रार्थना स्थल ही होता है। और कैथेड्रल का मतलब आप कर सकते हैं प्रधान गिरजाघर। चापेल का मतलब होता है गिरजाघर से जुड़ा हुआ छोटा कमरा, छोटा कमरा जो गिरजाघर से जुड़ा रहता है। डेमेगोग को बोलते हैं भड़काऊ नेता। देखो अगोग का मतलब क्या हो जाएगा? लीडर या टू लीड हो जाएगा। डेम का मतलब पीपल हो जाएगा, जो लोगों को हैंडल करने वाला, या फिर आप इसका सिनोनिम करें तो ये भी कर सकते हैं रेबल राउजर, ये भी कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। One who is indifferent to pleasure and pain, ascetic, esoteric और स्टोइक, सेप्टिकल। तो इसमें आंसर क्या होगा?
One who is indifferent to pleasure और पेन, तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? एक ऐसा बंदा जो सुख और दुख के अंदर एक जैसा ही रहता है, तो इसको आप इंडिफरेंट बोल दें, स्टोइक बोल दें या अपेथी बोल दें, ठीक है ना। अपेथी कर दें या स्टोइक कर दें या फिर आप क्या कर दें, इंडिफरेंट कर दें या उदासीन कर दें, जिसको न तो सुख की अनुभूति होती न दर्द की, दुख की अनुभूति होती। एसेटिक का मतलब आप क्या कर सकते हैं, जिसको आप तपस्वी कर सकते हैं, वैरागी कर सकते हैं। और इसोट्रिक का मतलब आप गूढ़ कर सकते हैं या रहस्य कर सकते हैं, और इसका मतलब संशय कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। हाँ दोस्तों, मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है Mahesh Kajla RPSC underscore academy, तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, सारे लिंक मिल जाएंगे यहाँ पर। चार बजे मेरी यूट्यूब पर क्लास रहती है let's crack Rajasthan exam पर, रेगुलर क्लास grammar की, और शाम को साढ़े सात बजे आपको क्लास मिलती है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर स्पेशल क्लासेस। और बग्स बाउंटी के अंदर दोस्तों वीडियो के अंदर जो भी आपको अनुचित टाइप का कंटेंट मिले उस पर्टिकुलर इश्यू के लिए आप क्लेम कर सकते हैं। और साढ़े सात बजे आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर क्लास मिलेगी, तो वो क्लास भी आप रेगुलर ले सकते हैं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल करने के बाद किसी भी क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं काजला अनलॉक कोड से। अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आप अपने मोबाइल नंबर ओटीपी डाल के मैनेज गोल्स के अंदर स्टेट पीएससी में RPSC सेलेक्ट करें। RPSC सेलेक्ट करने के बाद फ्री लाइव क्लासेस सेलेक्ट करके किसी भी क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं काजला अनलॉक कोड से। विजेता RAS के लिए स्कॉलरशिप फ्री टेस्ट सीरीज है दोस्तों, हर संडे को दस बजे रहेगी। हिंदी english मीडियम में डेढ़ सौ क्वेश्चन मिलेंगे, दो सौ नंबर के, तीन घंटे का पेपर रहेगा, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी। फर्स्ट रैंक लाने पे पिचहत्तर परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी, सेकंड टू फाइव में फिफ्टी परसेंट और सिक्स टू हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप मिलने वाली है। और दोस्तों करंट टाइम्स की जो टेस्ट सीरीज है उसमें फ्री टेस्ट सीरीज है मंडे टू फ्राइडे रात को आठ बजे, तो उसमें पच्चीस परसेंट आपको ऑफ मिलेगा पहली दूसरी तीसरी रैंक वाले को। और Diksha RPSC second grade paper first teacher exam के लिए फ्री मॉक टेस्ट सीरीज आप दे सकते हैं हर सैटरडे को दस बजे। और प्लस के क्या क्या फीचर्स है दोस्तों, एक तो आप अपने घर पर रहकर आराम से पढ़ाई कर सकते हैं, एक अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं जितने भी कोर्स है उनका। टॉप एजुकेटर्स पूरे इंडिया के आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे। एग्जॉस्टिव कवरेज ऑफ syllabus कर सकते हैं, कंप्लीट एग्जाम की preparation, regular doubt clearing session ले सकते हैं, लाइव टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में, आंसर राइटिंग session, मेंटरशिप और गाइडेंस भी आपको मिलेगा। समापन बैच है, बैच कोर्स है दोस्तों रीट लेवल टू के लिए सोशल स्टडीज़ का बीस तारीख से नया बैच स्टार्ट होगा, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। योद्धा बैच है राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए, उसकी प्लस टेस्ट सीरीज हर संडे को मिलेगी आपको छः बजे। और विकास नाम से राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी के लिए बैच है, इक्कीस तारीख से नया बैच स्टार्ट है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। समापन बैच कोर्स है रीट लेवल टू के लिए साइंस मैथ का, वो बाईस तारीख से नया बैच स्टार्ट है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। समापन बैच रीट लेवल फर्स्ट के लिए दोस्तों पच्चीस तारीख से नया बैच है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और विजय आर एस प्री के लिए दोस्तों छब्बीस तारीख से नया बैच है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं।
और विजय भव RAS मेंस के लिए जो टेस्ट सीरीज़ है वो यहाँ से आप शेड्यूल नोट करके वो टेस्ट सीरीज़ भी दे सकते हैं। और Diksha batch RPSC second grade GK paper teacher exam के लिए उसकी प्लस टेस्ट सीरीज़ हर सैटरडे को मिलेगी छः बजे। RPSC first grade first paper teacher exam के लिए उसकी प्लस टेस्ट सीरीज़ हर मंडे को मिलेगी छः बजे। और जब भी दोस्तों आप आरपीएससी सब्सक्रिप्शन खरीदेंगे तो इसके अंदर आपको ras का, एसआई का, पटवार का, एचएम का, वनरक्षक वनपाल, junior engineer, JVNL, NEET level first second as per English medium batch और कॉलेज लेक्चर का बैच भी मिलेगा। साथ में first grade teacher, second grade RAS mains, Rajasthan police constable, video और स्कूल लेक्चर का syllabus भी आप एक्सेस कर सकते हैं। जब भी दोस्तों आप रेफरल कोड काजला यूज़ करेंगे तो ये रेफरल कोड यूज़ करते ही आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कॉइन रिडीम करा सकते हैं। For example RPSC current prices दे रखी है, हर प्राइस में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कॉइन रिडीम करा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन है, इसमें तीन महीने का फ्री मिलेगा। चौरासी सौ रुपये का सब्सक्रिप्शन है, रेफरल कोड काजला यूज़ करते ही पिचहत्तर सौ साठ का हो जाएगा, जिसमें सात सौ छप्पन के कॉइन पड़े हैं, तो रिडीम करा के आप और भी सस्ता कर सकते हैं। और कॉम्बो सब्सक्रिप्शन आप यहाँ से खरीद सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the study of the religion and religious ideas and beliefs, theocracy, theosophy, theology और थेइज्म। तो इसमें क्या आंसर आएगा? हाँ, आपस में बातें ना करें, सिर्फ क्लास पे ही फोकस रखें आप। जिनको बात करनी है तो वो आप क्लास छोड़ के जा सकते हैं, बाकी पढ़ने वाले तो डिस्टर्ब नहीं हो। हाँ, तो इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों? The study of religion and religious ideas and beliefs, तो इसमें आंसर आएगा थियोसोफी। हाँ सॉरी, इसमें थियोसोफी नहीं, थियोलॉजी। देखो थियोक्रेसी का मतलब तो आप कर सकते हैं धर्मतंत्र, थियो का मतलब होता है गॉड, क्रेसी मतलब गवर्नमेंट, तो गॉड मतलब गवर्नमेंट बाय गॉड्स रिप्रेजेंटेटिव आप कर दें। सोफी का मतलब क्या होता है? विजडम होता है, थियो मतलब गॉड, तो यानी धर्म का दर्शन शास्त्र, आप फिलोसॉफी दर्शन शास्त्र बोलते हैं या धर्म का दर्शन शास्त्र हो जाएगा, और धर्म का धर्मशास्त्र कर दें, इससे आप समझ जाएँगे। और थियोलॉजी क्या हो जाएगा कि धर्म के बारे में स्टडी, और थेइज्म का मतलब क्या है? आस्तिकवाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। मनमोहन जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें। हाँ जीवी सुतार जी, आप सिर्फ क्लास पे ही फोकस रखें।
हाँ, जो भी भाई फालतू बात करेगा उसको ब्लॉक किया जाएगा। Dissection of a dead body to find out the cause of death, biopsy, investigation, surgery, autopsy. तो इसमें आंसर क्या होगा? Dissection of a dead body to find out the cause of a disease, यानी अगर काट के किसी का पोस्टमार्टम करके मृत्यु के कारण का पता लगाया जाता है उसको ऑटोप्सी बोलते हैं। सर्जरी ऑपरेशन को, इन्वेस्टिगेशन जांच पड़ताल को, बायोप्सी जीवित शरीर की जो जांच होती है उसको बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। A person without training or experience in a skill or subject, chaplain, mason, artisan, novice. तो इसमें आंसर क्या होगा? हाँ, a person without training or experience in a skill or a subject, तो इसका आंसर होगा नोविस, बिगनर, नवसीखिया। ठीक है ना। आर्टिजन का मतलब क्या होता है दोस्तों? कला का पारखी होता है। मेसन का मतलब चेजारा, आप मिस्त्री कर सकते हैं। चैपलिन किसी का नाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फिर। One who stays away from school without permission, pedant, supplicant, mendicant और टोरेंट। तो इसमें आंसर क्या होगा? अरे जीवी सुतार जी आप कौन हैं? आपको क्लास लेनी है तो चुपचाप लें, अदरवाइज आप क्लास छोड़ के जा सकते हैं। फालतू के कमेंट क्यों फालतू टाइम खराब कर रहे हैं अपना।
हाँ चलो आपको भी रिपोर्ट किए, ब्लॉक किया जाता है। हाँ मैंने टोटल गेमर जी और जीवी सुतार जी दोनों को ब्लॉक कर दिया। जिनको भी आपको लगे कि कोई फालतू कमेंट करा उसको फटाफट ब्लॉक करें। One who stays away from school without permission, pedant, supplicant, mendicant और टोरेंट। तो आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों इसमें? टोरेंट करें। पेडेंट होता है पांडित्य दिखावा, और एक यहाँ दे रखा है स्टे अवे यानी घर से दूर रहता है, स्कूल से दूर रहता है बिना किसी परमिशन के, तो वो टोरेंट होता है, बिना बताए स्कूल से छुट्टी पर रहना। मेंडिकेंट का मतलब आप कर सकते हैं भिखारी, और सप्लीकेंट का मतलब आप कर सकते हैं प्रार्थी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, The act of killing a whole group of people, specially a whole race, patricide, parricide, matricide और जीनोसाइड। तो इसमें आंसर क्या आएगा? किसको हो गया अमित जी कोरोना? फालतू कमेंट टाइम खराब करने से मिलता क्या आपको ये पता नहीं। The act of killing a whole group of people, specially a whole race, यानी पूरी एक क्लास को ही खत्म करना, होल पूरी रेस को ही, प्रजाति को ही खत्म करना, तो उसको जीनोसाइड बोलेंगे। जी एन का मतलब जनरेशन होता है, साइड का मतलब टू किल होता है, ठीक है। मेट्रीसाइड का मतलब माता की हत्या, पेरिसाइड क्लोज रिलेटिव या पेरेंट्स की हत्या, और ये सिर्फ पिताजी की हत्या, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। क्लियर है दोस्तों? सुनीता जी बहुत बहुत स्वागत है। नहीं सुनीता जी, चार बजे वाली क्लास तो है, ये तो एक्स्ट्रा क्लास है आपकी। A government in which all religions are honoured, communist, socialist, secular और कैपिटलिस्ट। तो इसमें आंसर क्या आएगा? कविता जी आप सिर्फ क्लास पे फोकस रखें, और खराब है तो आप खराब नहीं हो सकते। हाँ आप उनको ब्लॉक ही कर देना।
A government in which all religions are honoured, तो ऐसी गवर्नमेंट जिसके अंदर सब धर्मों का बराबर सम्मान किया जाता है उसको सेक्युलर बोलते हैं। कैपिटलिस्ट का मतलब पूंजीवाद, सोशलिस्ट का मतलब समाजवाद, और इसका मतलब आप लिख लें साम्यवाद, साम्यवादी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ए प्लेस वेयर गवर्नमेंट और public records are kept, archive, museum, shelf और सेलर। तो इसमें आंसर क्या आएगा? धन्यवाद Kavita ji. Place where government और पब्लिक रिकॉर्ड आर केप्ट, ऐसी जगह जहां पर गवर्नमेंट और पब्लिक के रिकॉर्ड रखे जाते हैं उसको आर्काइव बोलते हैं या फिर आप अभिलेखागार बोलते हैं। ठीक है ना। म्यूजियम का मतलब क्या, संग्रहालय बोल देते हैं। सेल्फ का मतलब आप कोई दराज वगैरह बोल देते हैं। सेलर का मतलब बंद कोठड़ी बोल देते हैं, या अपनी लोकल लैंग्वेज में इसको साल भी बोलते हैं, जिसके चारों तरफ एक गेट ही रहता है, रोशनदान, खिड़कियां कुछ नहीं होती है, गुफा जैसा कमरा होता है, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, living together of a man and women without being married to each other, marriage, equipage, lineage, concubinage. जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें आप।
हाँ, इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? कॉन्क्यूबिनेज आ जाएगा, ठीक है ना। और कॉन्क्यूबाइन का मतलब होता है रखेल, जो यानी बिना शादी के ही हस्बैंड वाइफ, यानी शादी नहीं हुई है फिर भी साथ रह रहे हैं। लीनिएज का मतलब आप कर सकते हैं वंशावली। इक्विपेज का मतलब जो बड़े लोग होते हैं उनकी जो खुली घोड़ा गाड़ी होती है उस घोड़ा गाड़ी को बोलते हैं, ठीक है ना। बग्गी, घोड़ा गाड़ी या आप बग्गी कर दें। मैरिज शादी जानते हैं आप। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। Too much official formality, bureaucracy, red tapism, nepotism, formalism. तो इसमें आंसर क्या आएगा? टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी, तो इसको बोलते हैं दोस्तों रेड टेपिज्म, लाल फीताशाही, ठीक है। ब्यूरोक्रेसी का मतलब क्या होता है? ब्यूरो का मतलब ऑफिस होता है, क्रेसी मतलब गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स या फिर आप इसको बोलते हैं नौकरशाही, जो अधिकारी लोग सरकार चलाते हैं उसको। और नेपोटिज्म का मतलब आप कर दें बाही भतीजावाद, और फॉर्मलिज्म का मतलब फॉर्मेलिटी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, dry weather into no rainfall, drought, draft, drought और डेजर्ट। तो इसमें आंसर क्या आएगा? सूखा, यानी आप इस जिसको सूखा बोलते हैं जहां पर कोई बारिश नहीं होती तो वो होता है ड्रॉट, और ये होता है एक सीधा हवा का आप झोंका बोल सकते हैं, वायु का झोंका कर दें, ठीक है। ड्राफ्ट आप जानते हैं, डेजर्ट जानते ही हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। द वर्शिप ऑफ आइडल्स और इमेजेस, अथेइज्म, थेइज्म, आइडोलेट्री और आइकनोक्लाज्म। तो इसमें आंसर क्या आएगा?
हाँ, उसमें ड्रोट लिखा हुआ है, D R A U G S T था। इसका मतलब घूंट या वायु का झोंका होता है। एस करते ही वो तस्तरी फेंक वाला गेम बन जाता है, और ओ यहाँ करते ही क्या हो जाएगा, सूखा हो जाएगा। ए और ए का स्पेलिंग में फर्क है, ठीक है ना। द वर्शिप ऑफ आइडल्स और इमेजेस, तो मूर्ति पूजा, मूर्ति पूजा को बोलते हैं आइडोलेट्री। अथेइज्म का मतलब होता है नास्तिकवाद और ये होता है आस्तिकवाद। आइकनोक्लाज्म का मतलब मूर्ति भंजन का कार्य करना। हाँ, क्लियर दिखाई नहीं दे रहा, तो क्लियर दिखाई नहीं दे रहा तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग वाला ऑप्शन दिखा दिखाई देगा जिसमें क्वालिटी लिखा हुआ आएगा मोबाइल में 144, उस पर आप क्लिक करेंगे तो एडवांस सेटिंग के अंदर जाके आप वीडियो क्वालिटी 240 या 360 कर लें, फिर क्लियर दिख जाएगा आपको। ठीक है कविता जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, समथिंग दैट इज पॉइजनस और अनहेल्दी, ट्रिवियल, टॉक्सिक, टॉर्पिड और ट्रेजिक, तो इसमें आंसर क्या आएगा? बिल्कुल कविता जी, मोहित जी सही है। मोहित जी एक बार लाइक और शेयर भी कर दें आप। समथिंग दैट इज पॉइजनस और अनहेल्दी, एक ऐसी चीज जो क्या हो, नुकसानदायक हो, जहरीली हो, तो उसको टॉक्सिक बोलते हैं। ट्रिवियल का मतलब होता है तुच्छ, और टॉर्पिड का मतलब होता है आलसी, और ट्रेजिक का मतलब होता है भयंकर या घिनौना। सो जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a remedy for all disease, amnesia, panacea, intelligentsia और पैरासोल।
A remedy for all disease, amnesia, panacea, intelligentsia और पैरासोल। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? पेनेसिया, रामबाण औषधि। अमनेसिया का मतलब होता है भूलने की बीमारी, ठीक है ना। इंटेलिजेंसिया का मतलब यानी ऐसा समाज का ऐसा वर्ग जो इंटेलिजेंट हो। पैरासोल का मतलब होता है जो लड़कियां बारिश के टाइम पर छतरी रखती हैं, छत्ता, तो उस छतरी को बोलते हैं। छत्ता अम्ब्रेला होता है और छतरी पैरासोल को बोल देते हैं, रंग बिरंगी छोटी होती है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्लियर दोस्तों सबको? अगर क्लियर नहीं है तो आप दोबारा पूछ सकते हैं। A place good for the sick, sanatorium, resort, hospital, asylum. तो इसमें क्या आंसर आएगा? इजी सा क्वेश्चन है, सारे वर्ड आपके सुने हुए हैं। A place good for the sick यानी ऐसी जगह जो बीमारों के लिए सही है उसको सैनिटोरियम बोलते हैं, स्वास्थ्यालय या फिर आप लिख दें आरोग्य सदन। रिजॉर्ट आप जानते हैं, हॉस्पिटल जानते हैं, अजाइलम का मतलब आप पागल खाना भी कर सकते हैं, पागल खाना कर दें या शरण स्थल कर दें, ठीक है। सुभाष जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो भी दोस्त लाइव नए जुड़े हैं वो एक बार लाइक और शेयर भी कर दें। Irresistible craving for alcoholic drinks, megalomania, dipsomania, kleptomania और पायरोमेनिया। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? आपको मेनिया रूट दे रखा है तो मेनिया अलग देख के और उसके बाद जो भी रूट यहाँ बचते हैं उनका आप मीनिंग देख सकते हैं कि क्या क्या मीनिंग आएगा इनका। मोहित जी सही है आपका आंसर, कविता जी सही है। हाँ, इरेस्टिबल टेंडेंसी का मतलब इतनी बहुत ज़्यादा ललक या सनक, वो भी किसके प्रति? शराब के प्रति, तो डिप्सोमेनिया। डिप्सो का मतलब होता है थ्रस्ट और मेनिया का मतलब होता है ओबेशन या इरिस्टिबल क्रेविंग कर सकते हैं आप, सनक लत कर सकते हैं। और मैंग्लोमेनिया चाहत की भी और चाहत, क्लेप्टोमेनिया होता है, क्लेप्ट का मतलब टू ब्रेक, मेनिया मतलब लत, तो चोरी करने की लत, पायरो का मतलब फायर और मेनिया मतलब ओबेशन, तो चोरी करने की, सॉरी आग लगाने की लत, सनक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें।
A shy look that is lustful, leer, lore, lark और लिटोरल, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? बिल्कुल कविता जी सही है आपका answer. A shy look, shy का मतलब शर्मिला और लस्टफुल का मतलब अश्लील टाइप का, तो अश्लील टाइप से देखने वाले को क्या बोलते हैं? लीर बोलते हैं। लॉर का मतलब आप कर सकते हैं विद्या कर सकते हैं, विद्या या फिर ज्ञान कर सकते हैं या शिक्षा कर सकते हैं। लार्क का मतलब हंसोकड़ा मजाकिया, लिटोरल का मतलब समुद्री चौक कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। A jocular person who is full of amusing anecdotes, vile, yokel, vague और इयोन, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? जो भी दोस्त लाइव नए जुड़े हैं वो एक बार लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों। A jocular person who is full of amusing anecdotes, यानी एक ऐसा बंदा जो मज़े करता है और उसके बाद में लाइफ के जो अम्यूजिंग यानी आश्चर्यचकित करने वाले किस्से सुनाता है उसको वेग बोलते हैं। और वाइल का मतलब होता है दुष्ट, योकल का मतलब देहाती कर दें आप या सीधा साधा कर दें, इयोन का मतलब युग कर दें। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फिर। Deep in thought, meditation, pensive, pesky और परलोइन, तो इसमें आंसर क्या आएगा?
हाँ, deep in thought, meditation, pensive, pesky और परलोइन, इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों? हाँ, इसमें करें आप पेंसिव। पेंसिव का मतलब होता है गहन चिंतन, चिंतामग्न, और इसका मेडिटेशन का मतलब विचार करना, चिंतन करना, और इसका मतलब यहाँ डीप इन थॉट है, इसलिए गहन चिंतन करें, ठीक है ना। और <clears throat> पेस्की का मतलब आप कर सकते हैं कष्ट कर। परलोइन का मतलब क्या कर सकते हैं, ठगना कर दें आप या चुराना कर दें। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फिर। Without risk of punishment, impudent, impunity, inexorable, imperturbable, तो इसमें आंसर क्या आएगा? हाँ, ज्यादा नहीं है, पाँच सात क्वेश्चन हो रहे हैं। विदाउट रिस्क ऑफ पनिशमेंट, इसमें इम्प्यूडेंट, इम्प्यूनिटी, इनएक्सोरेबल, इम्परचुरेबल का मतलब क्या होगा दोस्तों? यहाँ पर आपने आंसर क्या दिया है? आंसर हाँ, दंड से छुटकारा पाना इम्प्यूनिटी होता है, तो इम्प्यूनिटी करें। इम्प्यूडेंट का मतलब बदतमीज, इनएक्सोरेबल का मतलब आप क्या कर सकते हैं, यानी कठोरचित या निष्ठुर कर सकते हैं। इम्परचुरेबल का मतलब जो डिफिकल्ट टाइम के अंदर भी क्या नहीं होता, ऐसे हिचकिचाता नहीं है उसको बोलते हैं, बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, excessive preoccupation with one's health, hypochondria, malaise, disaffected और मेलिंजरर, तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? हाँ जल्दी करो, लाइट भी गई है अब।
Excessive preoccupation with one's health, तो इसमें आंसर क्या करेंगे दोस्तों? हाँ, इसमें आप कर देंगे आंसर हिपोकोंड्रिया। हिपोकोंड्रिया का मतलब क्या होता है? हाइपो मतलब लो होता है, कॉन्ड्रिया का मतलब पावर होता है। तो आप शरीर में कई बार थकान फील करते हैं और ऐसा मान लेते हैं खुद ही रोग भ्रम के या मेरे ये रोग हो गया, ये रोग हो गया, उसको बोलते हैं, या ज़्यादा ध्यान रखते हैं शरीर का। मेलाइज का मतलब बीमार कर सकते हैं, डिसइंफेक्ट अफेक्टेड का मतलब कोई प्रभावित नहीं होना, मलिंजरर ये लिख लेना आप कामचोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Building in which dead bodies are kept for a time, mortuary, monastery, sanatorium, crematorium. इसमें क्या आंसर आएगा? बिल्कुल सही है मोहित जी, कविता जी। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज एक बार लाइक और शेयर जरूर करें आप। Building in which dead bodies are kept for a time, यानी ऐसी कोई बिल्डिंग जिसके अंदर डेड बॉडी रखी जाती है तो मोर्चरी बोलते हैं। मोर्ट का मतलब क्या होता है दोस्तों? डेड होता है, एरी का मतलब प्लेस होता है। और मोर्ग आ जाए तो मोर्ग का मतलब भी क्या होता है? शवगृह ही होता है, दोनों ही शवगृह होते हैं, लेकिन इसके अंदर आइडेंटिफिकेशन, पहचान दिया जाएगा। पहचान के लिए जिस जगह रखा जाता है वो शवगृह मोर्ग होता है। मोनेस्ट्री को आप मठ बोलते हैं, जहां ये साधु संत रहते हैं। सैनिटोरियम स्वास्थ्यालय या आरोग्य सदन अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था। और क्रिमेटोरियम का मतलब शमशान घाट कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। One who believes that gaining pleasure is the most important thing in life, hedonist, pessimist, misanthrope, philistine. तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा?
हाँ, one who believes that gaining pleasure is the, यानी एक ऐसा बंदा जो सिर्फ यही सोचता है कि लाइफ के अंदर मजे के अलावा कुछ नहीं है, तो उसको आप भोगवादी बोल दें, हेडोनिस्ट बोल दें। पेसिमिस्ट का मतलब क्या होता है? निराशावादी कर दें। और मिजेनथ्रोप का मतलब आप मानव द्वेषी कर दें, जो मानव जाति से नफरत करता हो। और फिलिस्तीन का मतलब आप गंवार कर दें, जो आर्ट लिटरेचर की परवाह नहीं करता हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, one who breaks the established tradition and images, fatalist, fanatic, iconoclast और फिलोगाइनिस्ट। तो इसमें क्या आंसर आएगा? One who breaks the established tradition, यानी जो रीति रिवाज चलते आ रहे हैं उनको तोड़ता है या मूर्तियां तोड़ता है तो उसको आइकनोक्लास्ट, मूर्ति भंजक बोलते हैं। और फेटलिस्ट क्या होता है दोस्तों? इसको बोलते हैं आप भाग्यवादी, इसको फेनेटिक को आप बोलते हैं कट्टर, और फिलोगाइनिस्ट का मतलब होता है स्त्री प्रेमी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, property handed down after the death of a person, legacy, legend, patrimony, inheritance. तो इसमें क्या आंसर आएगा? हाँ, ये आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही है आपका। लीजेंड का मतलब दंत कथा कर सकते हैं, पेट्रीमनी पैतृक संपत्ति, इनहेरिटेंस वसीयत। वैसे लीगेसी, पेट्रीमनी और इनहेरिटेंस आपस में सिनोनिम्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, general view of a person's character, biography, profile, introduction और स्केच। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा?
General view of a person's character, तो इसको क्या बोलेंगे? प्रोफाइल, यानी आप एक, एक तरह से खाका कर सकते हैं इसको या रूपरेखा कर दें, ठीक है ना। बायोग्राफी आप जीवनी को बोलते ही हैं, और इंट्रोडक्शन आप जानते हैं, इसके चित्रित करना जानते हैं। क्लियर है दोस्तों? शोएब जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर कर दें। और चार बजे मेरी दोबारा grammar की क्लास रहेगी इसी चैनल पर चार बजे, और साढ़े सात बजे आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर क्लास मिलेगी, तो दोनों क्लास जरूर देखें। आज आठ बजे भी हो सकती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। जाते वक्त लाइक शेयर थम्सअप आप जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों। Let's crack Rajasthan exams Unacademy online platform पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और मेरा रेफरल कोड के ए जे एल ए है दोस्तों। इस रेफरल कोड से अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन खरीदेंगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कॉइन रिडीम करा सकते हैं। जाते वक्त ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर नहीं किया तो शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। हाँ, आपको अब क्लास मिलेगी चार बजे let's crack Rajasthan exam पर grammar की, और सात साढ़े सात बजे बाद में आपको क्लास मिलेगी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर, वो केप की क्लास, तो वो क्लास भी आप ज़रूर लें। और जाते वक्त लाइक शेयर थम्सअप आप ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। किसी की कोई क्यूरीज है तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी क्यूरीज है आपकी तो वो पूछ सकते हैं आप, कोई भी क्यूरीज है आपकी तो वो पूछ सकते हैं। कोई क्यूरीज नहीं है आपकी? चलो तो फिर चलते हैं, मिलते हैं चार बजे। जाते वक्त शेयर लाइक थम्सअप आप ज़रूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।